नमस्कार दोस्तों, policepariksha यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सबका स्वागत। rpf constable और एसआई 2024 की तैयारी को देखते हुए अपन पिछले पेपरों में जो भी प्रश्न स्टैटिक जीके के पूछे गए हैं उसकी आज प्रश्नोत्तरी दूसरी करने वाले हैं। दूसरी प्रश्नोत्तरी शुरू कर रहे हैं। बहुत से अच्छे प्रश्न उठाए हैं जो कि पिछले पेपर में पूछे गए हैं और उन्हीं प्रश्नों के आधार पर आपको 2024 की तैयारी को और भी मजबूत करना है और इसमें अब की बार वृद्धि लेकर रहेंगे। आरपीएफ की वृद्धि अब, अब की बार अपने हाथ में होगी। ठीक है भाई लोगों, तो शुरू करते हैं पहले प्रश्न की ओर। है पहला प्रश्न आपके सामने आ चुका है, कामसाले किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है? कामसाले या कभी-कभी कामसाले भी लिखा जा सकता है। तो किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है? लोक नृत्य का प्रश्न पूछा जाता है, चाहे एसएससी जीडी हो, आरपीएफ हो, कोई भी एग्जाम में आपका एनटीपीसी, एसएससी सीजीएल, सीपीओ में एक लोक नृत्य से प्रश्न पूछा जाता है। आरपीएफ ने भी एक प्रश्न पूछा है, कामसाले किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है? दोस्तों लोक नृत्य और शास्त्रीय नृत्य से प्रश्न पूछा जाता है। जो कामशाले है ये आपका कर्नाटक का लोक नृत्य हो जाएगा, कर्नाटक का लोक नृत्य हो जाएगा दोस्तों कामसाले नृत्य। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अब आप बोलोगे गुरुजी कर्नाटक के एक दो और बता दो, तो कर्नाटक का एक दोस्तों एसएससी का फेवरेट है यक्षगान, यक्षगान नृत्य, ये भी आपका कर्नाटक का हो जाएगा। कभी-कभी एक वीर गस्से, ये आपका एमटीएस में भी पूछा है, आगे भी पूछा जा सकता है, वीर गस्से नृत्य, ये भी इंपॉर्टेंट है, कर्नाटक का है, याद रखना। एक दोस्तों याद रखना शुगी, शुगी नृत्य, ये भी कर्नाटक का है, शुगी। और एक अपने बात कर ली कौन सा, कामसाले, ठीक है, कौन सा, कामसाले या कमसाले, ठीक है, ये आपको याद रखना, कामसाले लोक नृत्य, ये आपका हो जाएगा कर्नाटक का। तो ये कर्नाटक के जो भी मैंने एक्स्ट्रा लिखा है ये भी आपको याद रखना है। बाकी इसका ऑप्शन आपका डी सही उत्तर हो जाएगा। दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। दूसरा प्रश्न आपके सामने, पैना नामक पारंपरिक वाद्य यंत्र निम्न में से किस राज्य से संबंधित है? पूछा गया प्रश्न है दोस्तों। वाद्य यंत्र से संबंधित कलाकार तो पूछते ही पूछते हैं, कभी-कभी राज्य से संबंधित भी पूछा जा सकता है। तो यहां पर पैना नामक वाद्य यंत्र आपने कभी सुना नहीं होगा, लेकिन याद रखना पैना नामक वाद्य यंत्र आपका मणिपुर राज्य का हो जाएगा, मणिपुर राज्य का हो जाएगा पैना नामक वाद्य यंत्र। थोड़ी वाद्य यंत्र की बात करते हैं। वाद्य यंत्र में अपन तबला की बात करते हैं, तो तबला वादक कौन कौन है आपको पता होगा। जाकिर हुसैन का नाम आता है अपने तबला वादक में, जाकिर हुसैन। जाकिर हुसैन के पिता का नाम अल्लाह रखा खां, ये भी तबला वादक है, अल्लाह रखा खां, अल्लाह रखा खां, ठीक है। एक आता है पंडित किशन महाराज का नाम, तो पंडित किशन महाराज भी तबला वादक है, किशन महाराज, एक आता है पंडित जसराज, तो पंडित जसराज का संबंध भी तबला वादक से है, जसराज का संबंध भी तबला वादक से है, ये याद रखना है। एक आता है गुदई महाराज, गुदई महाराज जब तबला बजता है तो लगता है जैसे गुदगुदी हुई है, तो गुदई महाराज, ये भी आपको ट्रिक से याद रखना है। गुदई महाराज का संबंध भी आपके हो जाएगा किससे भाई? तबला वादक से, ठीक है। एक दोस्तों अनोखे लाल मिश्रा, ये भी तबला वादक है, अनोखे लाल मिश्रा, अनोखे लाल मिश्रा, ठीक है। तो ये आपको तबला के याद रखना है, बाकी मैं कभी और प्रश्न लूंगा तो वो वाद्य यंत्र भी कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। आपके तीसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। तीसरा प्रश्न आपके सामने आ चुका है, रमन मैग्सेसे पुरस्कार की शुरुआत कब हुई, इसकी स्थापना कब हुई? रमन मैग्सेसे आपको पता होगा पत्रकारिता में भी दिया जाता है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार की शुरुआत आपको बताना है दोस्तों। कभी कभी उन्नीस सौ अट्ठावन भी मिल सकता है, कभी सत्तावन मिलेगा, तो उन्नीस सौ सत्तावन यहां पर ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। रमन मैग्सेसे के साथ साथ अपन बात करते हैं भारत रत्न की शुरुआत। तो दोस्तों भारत रत्न की शुरुआत आपके होती है उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, 1954 में भारत रत्न की शुरुआत होती है। पद्म पुरस्कार की शुरुआत कब होती है दोस्तों? पद्म पुरस्कार की शुरुआत भी उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में ही होती है, ये आपको याद रखना है। दोस्तों नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई? नोबेल पुरस्कार की शुरुआत कब हुई कौन बताएगा? 1901 ईस्वी में होती है दोस्तों नोबेल पुरस्कार की शुरुआत, ये आपको याद रखना। तो जो भी बाकी मैंने एक्स्ट्रा बताए हैं, रमन मैग्सेसे उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन और भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन, पद्म पुरस्कार उन्नीस सौ चौवन, नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ एक ईस्वी में इसकी शुरुआत होती है, ठीक है। तो और दो हजार, दो हजार तेईस के किन्हें दिया गया वो भी मैंने अलग से पूरा वीडियो बना दिया है, वो देख लेना, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। चौथा प्रश्न, पांचवा चौथा प्रश्न आपके सामने, हार्नबिल हॉर्नबिल महोत्सव कितने दिनों के लिए आयोजित किया जाता है? एसएससी जीडी ने प्रश्न पूछा है, एसएससी ने पूछा है, आरपीएफ भी पूछ सकती है, तो आरपीएफ में ये आ, आपको आगामी पेपर में मिल सकता है हॉर्नबिल महोत्सव का, ठीक है भाई लोगों। पहले तो मुझे बताओ हॉर्नबिल जो महोत्सव जो तैयार है ये किस राज्य का है? तो आप बताओगे कि भाई हॉर्नबिल है जो नागालैंड का है। किसका है भाई? नागालैंड राज्य का हो जाएगा हॉर्नबिल महोत्सव। हॉर्नबिल महोत्सव के साथ साथ नागालैंड के और भी आपको याद रखने पड़ेंगे। तो भाई नागालैंड के और कौन कौन से आप बताओगे भाई महोत्सव हैं और कौन कौन से नागालैंड के महोत्सव हो जाएंगे, तो आपको मैं कुछ और बता रहा हूं, ये भी आपको याद रखना है। एक याद रखना है आपको नागालैंड का तुलुनी महोत्सव, तुलुनी महोत्सव। एक हो गया हॉर्नबिल महोत्सव, तुलुनी महोत्सव, एक नागा महोत्सव, नागा महोत्सव, एक आपको मोत्सु, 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 मोत्सु महोत्सव, ये भी आपका हो जाएगा नागालैंड का, ठीक है। और हॉर्नबिल है ये दोस्तों। इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा भाई 10 दिन के लिए। कितने दिन के लिए आयोजित होता है? 10 दिन के लिए आयोजित किया जाता है, ये आपको याद रखना। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। पांचवा प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है भाई। सांची का महान स्तूप, यानी अपन कह सकते हैं सांची का स्तूप किस राज्य में स्थित है? सांची का स्तूप कितने रुपये के नोट पर है? तो कौन बताएगा? सच्ची दोस्ती, अपन मैं ट्रिक बताई थी, सच्ची दोस्ती, दोस्ती बोले तो दो सौ, दो सौ रुपये, यानी कि 200 रुपये के नोट पर है सांची के स्तूप की आकृति। और ये दोस्तों मध्य प्रदेश में, ऑप्शन यहां पर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मध्य प्रदेश, जिसने भी सही आंसर दिया बिल्कुल सही हो जाएगा। यहां पर राकेश, राकेश, अंकित, मनीष ने आपका ऑप्शन बी दिया है, बिल्कुल दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों सांची के स्तूप को यूनेस्को सूची में कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ उन्नबे में, याद रखना उन्नीस सौ उन्नबे में इसे यूनेस्को सूची में भी शामिल किया गया। मध्य प्रदेश में है और दो सौ रुपये के नोट पर इसकी आकृति अंकित है, ये आपको याद रखना है। डेली लाइव सेशन होता है, सबको जुड़ना चाहिए। इसमें बहुत से प्रश्न आपको हाथों हाथ याद होने की गारंटी है और बहुत से प्रश्न आपको पिछले पेपर के भी देखने को मिलेंगे, ठीक है भाई लोगों। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। छठा प्रश्न आपके सामने आ चुका है, राष्ट्रीय उद्यान का पूछा है। भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? भितरकनिका एक होता है दोस्तों भितरकनिका, ये एक है भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, एक है सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान। अब बताओ, हिंट दे दिया मैंने, ये सिमलीपाल भी इसी स्टेट का है जिसका भितरकनिका है। सिमलीपाल, सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान, तो सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान भी जिसका भितरकनिका है, तो ओडिशा के हो जाएंगे। आपको हिंट मिल गया, ऑप्शन सी यहां पर सही हो जाएगा। ओडिशा राज्य का हो जाएगा भितरकनिका और सिमलीपाल दोनों राष्ट्रीय उद्यान, ये आपको याद रखना है दोनों के दोनों। क्लियर है भाई? अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपके सामने आ चुका है सातवां प्रश्न और स्क्रीन पर ये रहा सातवां प्रश्न। निम्नलिखित में से किस देश में अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ का मुख्यालय स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस का जो है आपको यहां पर मुख्यालय पूछा है। 1926 ईस्वी के आसपास इसकी शुरुआत होती है, इसकी स्थापना होती है। स्विट्जरलैंड, ऑप्शन यहां पर डी आपका सही हो जाएगा। स्विट्जरलैंड में स्थित है अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस का मुख्यालय। ठीक है भाई लोगों, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आठवां प्रश्न आपके सामने, महत्वपूर्ण दिवस, इंपोर्टेंट दिवस से आपका प्रश्न है। भारत में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? कौन देगा सबसे पहले जवाब इसका? देख रहा हूं मैं, सबसे पहले जवाब आ रहा है किसका, और जो इसका देगा जवाब भाई कौन दे रहा है, कौन दे रहा है? उनतीस जून, ये आपका ऑप्शन सी आ चुका है। 29 जून, और 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन सी भाई आपका सही उत्तर है। दोस्तों 22 मार्च को कौन बताएगा? इंपॉर्टेंट दिवस है विश्व जल संरक्षण दिवस, ये कई बार पूछा जाता है, विश्व जल संरक्षण दिवस उनतीस बाईस मार्च। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। 22 मार्च के बाद आपको 22 अप्रैल याद रखना है, 22 अप्रैल, और 22 अप्रैल का हो जाएगा भाई पृथ्वी दिवस, पृथ्वी दिवस। ठीक है, 22 मार्च, 22 अप्रैल और 22 मई को एक दिवस और आता है, विश्व या अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, ये आप कह सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस क्या हो जाएगा 22 मई। तो 22 का आंकड़ा इंपॉर्टेंट है, ये आपको साथ में याद रखना है। 22 मार्च, 22 अप्रैल, 22 मई। क्लियर है? अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और आपका नौवां प्रश्न आपके सामने। I am no मसीहा अभिनेता की आत्मकथा है, किस, किस एक्टर की ये आत्मकथा है, पुस्तक है I am no मसीहा? ऑप्शन आपके सामने है सलमान खान, सोनू सूद, सोनू निगम, आमिर खान। तो दोस्तों सोनू सूद की हो जाएगी I am no मसीहा पुस्तक के लेखक सोनू सूद हो जाएंगे। माय लाइफ माय मिशन एक है, my life my life my mission पुस्तक के लेखक है बाबा रामदेव हो जाएंगे भाई, ये आपको याद रखना, योग गुरु बाबा रामदेव। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, दसवां प्रश्न आपके सामने। खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों की शुरुआत किस वर्ष हुई और कहां से इसकी शुरुआत होती है? 2020 में दोस्तों जानकारी के लिए मैं बता दूं आपको, 2020 में इसकी शुरुआत होती है। खेलो इंडिया यूथ गेम्स के सफलता के बाद खेलो इंडिया शीतकालीन खेलों की शुरुआत की जाती है और पहला संस्करण 2020 में गुलमर्ग में हुआ। कहां पर? गुलमर्ग में इसका पहला संस्करण हुआ। 2024 का आपका लद्दाख में ये आपका संस्करण ही, अ, संपन्न हुआ। ठीक है, तो 2020 में शुरुआत होती है, गुलमर्ग से पहले संस्करण की शुरुआत होती है। दोस्तों उम्मीद करता हूं ये आपके सामने 10 प्रश्न है, 10 के 10 प्रश्न आपके इंपॉर्टेंट रहे होंगे और उम्मीद करता हूं यहां से ही आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। ठीक है, इस प्रकार की डेली आपको सीरीज मिलती रहेगी और, और, और आपको ये डेली देखनी है भाई, बहुत ही अच्छी इंपॉर्टेंट है। policepariksha सब्सक्राइब कर लेना है आपको चैनल, साथ में जो बेल आइकन का जो सिंबल है इसे भी क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर लेना। जैसे ही नई वीडियो आएगी, नया लाइव आएगा, आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।